Good morning friends. Friends, आज का हमारा टॉपिक है कार के insurance को लेकर, जहां पर हम कार के insurance के एड ऑन जो कवर हैं उनके ऊपर जो है आ, मतलब डिस्कशन करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये जो बहुत ही टॉपिक ज़रूरी है, क्योंकि जब भी हम कोई नया व्हीकल परचेज़ करते हैं, चाहे टू व्हीलर ले लो चाहे फोर व्हील ले लो, उसके ऊपर हमको insurance जो है वो लेनी पड़ती है। खास करके जो मतलब फोर व्हील insurance है, जो car insurance है, इसमें हम बहुत से ऐसे पॉइंट्स हैं जिनमें ठगे जाते हैं हम, और बिना टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं। आजकल एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है मतलब वो चल रहा है, जो हम फर्स्ट पार्ट में लेते हैं जेड डी। याद रखें फ्रेंड्स, इसकी जो एब्रीवेशन होती है जीरो डेप्रिसिएशन, और इसको हम bumper to bumper insurance भी बोलते हैं। Insurance ये जो है, हम इसमें insurance जो कंपनी है वो कैशलेस insurance है वो जो वो कवर अप करती है। और इस insurance में आपको comprehensive insurance plus third party insurance और प्लस कैशलेस ये insurance होती है। इस insurance में आपको आ, जब भी आपने ये क्लेम लेना हो तो आपको कुछ ना कुछ फाइल चार्ज देने पड़ते हैं, और इस फाइल चार्ज पे आपको उसके बाद में आपको कोई भी पैसा देना नहीं पड़ता और आपकी गाड़ी है जो रिपेयर हो जाती है। और याद रखो फ्रेंड्स, खास करके ये जो जेड डी मतलब जो एड ऑन कवर है, ये ज़्यादातर बॉडी पार्ट कवर अप करने के लिए ही मतलब ली जाती है। हमको इस चीज़ का पता होना चाहिए। सो फ्रेंड्स, इसके बाद में हमको हम दूसरे टॉपिक पे आ जाते हैं, ईपी। ये होता है engine protection cover. So friends, इस कवर में जो insurance जो है आ, इस कवर पे आ, हमारा जो इंजन है हम उसको कवर कराते हैं। अगर हम अपना जो व्हीकल है फ्लड प्रोन एरिए में ड्राइव करते हैं जहां पर पानी है, और सपोज फ्रेंड्स हमारे गाड़ी में पानी चला जाता है, हमारा गाड़ हमारे गाड़ी में पानी तभी जाता है एयर फिल्टर के थ्रू। एयर फिल्टर के थ्रू जब भी हम बाइक को स्टार्ट करते हैं तो वो एयर फिल्टर के थ्रू से हमारा जो इंजन है उसको मतलब वाटर को सक करके हमारे कंबशन चैम्बर में ले जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो इंजन है वो मतलब जो है वो एक सीज हो जाता है, क्योंकि वाटर जो है नॉन कॉम्प्रेसिबल जो आइटम है उसकी वजह से जो हमारा इंजन लॉक हो जाता है, मतलब बहुत ही बुरी तरीके से इंजन की जो वेयर एंड टीयर हो जाती है, ये इस में कवर होता है।
और फ्रेंड्स, और मतलब इसमें और कुछ नहीं है। और थर्ड हमारा जो एड ऑन कवर है वो आर टी जिसको हम बोलते हैं रिटर्न टू इनवॉइस। ये एड ऑन कवर में insurance कंपनी हमको क्या देती है कि जब भी हम कोई नया व्हीकल परचेज करते हैं, उसका जो इनवॉइस जो उसकी वैल्यू होती है इंक्लूडिंग टैक्स और आरटीए चार्ज जितने भी होते हैं, लोडिंग बोर्डिंग चार्ज जो हैं, वो सब इस आरटीए में इंक्लूड होते हैं। और इस कवर में जब हमारा जो व्हीकल है और जब वो किसी केस में थेफ्ट हो जाता है, मतलब टोटल लॉस हो जाता है, तो हमको वो जो है हमारी जो इनवॉइस की जो डिक्लेयर्ड जो वैल्यू होती है वो मतलब insurance कंपनी हमको पे करेगी। और फ्रेंड्स, हमने एक चीज़ में ध्यान रखना है, इसमें भी बहुत सी कंडीशन होती हैं। ज़्यादातर हम ये कह सकते हैं कि insurance कंपनी हमको ज़्यादातर ये जो जितनी भी एड ऑन पार्ट बनाती है, हम मतलब कंज्यूमर लोगों को ठगने के लिए बनाती हैं। हमको इन चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए कि हमने कैसे चीप एंड बेस्ट कवर हमने लेना है। देखिए फ्रेंड्स, जैसे ये जो आरटीआई कवर है, अगर हमने सपोज कर लो कि हमारी जो है मतलब कार जो है थेफ्ट हो जाती है, सो फ्रेंड्स इस कवर में हमने एक चीज़ ध्यान रखना है कि सपोज कर लो कि हमने अपना कोई जो व्हीकल है नॉन पार्किंग एरिया में हमने खड़ा कर दिया और हमारी गाड़ी थेफ्ट होगी, तो insurance कंपनी की जो इन्वेस्टिगेशन होगी वो वो उसके अकॉर्डिंगली वो हमको ये आरटीआई का जो क्लेम है नहीं देगी, वो आपके ऊपर क्लेम कर देगी कि आपने जो अपना व्हीकल जो है कि वो पार्किंग एरिया में नहीं लगाया गया है, इसलिए आपको यानी कि इस चीज़ का कवर हम नहीं देंगे। सो फ्रेंड्स, ज़्यादातर आप लोगों को मालूम ही है, हम ज़्यादातर अपने व्हीकल को नॉन पार्किंग एरिया में ही पार्क करते हैं। सो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आपको देखना है कि जो इंजन प्रोटेक्शन कवर है, अगर आप फ्लड प्रोन एरिया में मतलब ड्राइव नहीं करते हैं, जब आपका आप नहीं रहते हैं, तो मतलब आपको ये भी जो कवर है लेने की ज़रूरत नहीं है। और आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, अगर इन केस किसी वक्त आप कोई मतलब जैसे हिल्स एरिया में ड्राइव करते हैं, वहाँ पर बहुत से ऐसे मतलब पानी के झरने या झरे आते हैं, उसमें जब भी आपने गाड़ी निकालनी है तो आपने एक चीज़ याद रखना है कि आपने गाड़ी बहुत स्लो निकालनी है। अगर आपको थोड़ा बहुत डाउट हो कि आपकी गाड़ी में इंजन चला, पानी चला गया है इंजन में, तो आपने अपना इंजन को स्टार्ट करने की कोशिश नहीं करनी। आपने उस वक्त अपने टेक्नीशियन और मैकेनिक को बुलाना है और आपने इस चीज़ की मतलब जो है वो अच्छी तरीके से मतलब जाने की भी जो तसल्ली करके ही गाड़ी को स्टार्ट करना है, आपका बचाव हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, फोर्थ नंबर पे है आर एस ए, ये रोड असिस्टेंस कवर है। ये insurance कंपनी हमको इसलिए देती है आ, कि जब सपोज कर लो हमारा कोई मैकेनिकल फॉल्ट के अकॉर्डिंगली हमारी गाड़ी जो रोड पर खड़ी हो गई है और इसके अलावा आ, हमारा जो गाड़ी सपोज कर लो घर में ही मतलब किसी वजह से ख़राब हो गई है तो रोड साइड जो असिस्टेंस है इसके अकॉर्डिंगली जो insurance कंपनी जो हमको कवर होती है और आपकी गाड़ी यानी कि वो उसी वक्त अगर वहाँ पर रिपेयर होने वाली होगी तो वहाँ पर वो कर देंगे। अगर इसके अलावा मतलब जी अगर वहाँ पर नहीं होगी तो वो आपकी गाड़ी को टो करके गराज में ले जाएँगे, वहाँ पर वो रिपेयर करेंगे। इसलिए जी आपने देखना है कि आपने जी insurance लेनी है कि नहीं, ये जो कवर है। और फ्रेंड्स और फिफ्थ का जो है वो कॉन्स, इसको हम कंज्यूमेबल कहते हैं। सो फ्रेंड्स याद रखिए हमारे गाड़ी में ऐसे बहुत सारे कंज्यूमर कंज्यूमेबल पार्ट होते हैं, आपको पता होना चाहिए। जैसे नट बोल्ट हो गए, ग्रीस हो गई, ऑयल रिंग हो गए, आपका इंजन ऑयल तक हो गया, एयर फिल्टर हो गया, ऑयल फिल्टर हो गया, फ्यूल फिल्टर हो गया, और कैलिपर ग्रीस हो गई, आपके ब्रेक कैलिपर हो गए, ब्रेक शूज़ हो गए, और इसके अलावा आपके टायर हो गए, और जो मैट वगैरह, चलो ये तो एक एक्सेसरी का आइटम है जिसमें इंक्लूड नहीं होते। और इसके अलावा ऐसे बहुत सारे पार्ट्स होते हैं जो कंज्यूमेबल होते हैं, जैसे उसकी हेड गैस्केट वगैरह हो गई, जितनी भी मतलब यानी कि ऐसे जो पार्ट हैं, और ब्रेक ऑयल वगैरह तक हो गया, ये कंज्यूमेबल पार्ट होते हैं। इस कवर में बहुत सारे कवर भी हो जाते हैं। आ, आपने ये देखना है कि आपने ये चीज़ कवर अप लेना है कि नहीं, आपको पता होना चाहिए कि ये कंज्यूमेबल मतलब जो एड ऑन है वो कवर क्या है। और सिक्स जो है केपी, ये कवर होता है ये insurance कंपनी और क्लाइंट के बीच में एक तरह का एग्रीमेंट होता है। और इसमें insurance कंपनी क्या करती है, जैसे आपने देखा होगा कि आजकल के टाइम में आपको मतलब कंपनी की ओर से कोई मेल कर दी जाती है, जहां आपको फ़ोन पे कांटेक्ट कर लिया जाता है कि आपकी insurance जो है वो जो है वो ख़त्म होने को आ रही है और आप इसको जो है अपना जो प्रीमियम है मतलब उसको रिन्यू कर लें। और मतलब यानी कि फ्रेंड्स मेरे हिसाब से यानी कि इसको तो लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और फ्रेंड्स याद रखो, अब हम इन छह पार्ट के बीच में कुछ अलग से डिस्कशन करते हैं। सो फ्रेंड्स सबसे पहले क्या होता था कि हम सिर्फ first party insurance लेते थे या third party insurance लेते थे। फर्स्ट पार्टी में मतलब जो है फर्स्ट पार्टी का और थर्ड पार्टी का दोनों का ही मतलब यानी कि वो जो कवर अप होता था। किसी वक्त में हमने फर्स्ट पार्टी में अगर क्लेम लेना होता था कोई बॉडी पार्ट का, तो उसमें क्या होता था कि सबसे पहले हमने insurance कंपनी को जो है जो हमारा जो गराज है जितना भी हमारा बिल बना होता था हमने वो जो है उनको पे करना पड़ता था। उसके बाद में insurance कंपनी का जो सर्वेयर है वो आपकी गाड़ी को सर्वे करता है और उसके अकॉर्डिंगली भी यानी कि आपने जो मतलब जो आपकी गाड़ी में जो भी चीज़ें जो डली हैं वो उनके अकॉर्डिंगली अपने मतलब उनका रिव्यू करती है कि उन्होंने किस चीज़ के लिए आपको कितना परसेंट मतलब क्लेम देना है। हर पार्ट की एक अलग मतलब डेप्रिसिएशन होती है। जैसे आपने याद रखना है कि जो आपके प्लास्टिक जो पार्ट हैं उसमें उसका बिलिंग का आपको 50 परसेंट मिलेगा और जो मेटल पार्ट होंगे उसका 100 परसेंट मिलेगा। सो फ्रेंड्स, आपने एक चीज़ का याद रखना है कि आजकल के टाइम में आपको जितनी भी गाड़ियाँ मतलब यूज़ होती हैं, चाहे वो टू व्हीलर हो, कंपनी उनमें मतलब प्लास्टिक पार्ट का मतलब यानी कि जो है उपयोग करती है। सो, मतलब उसमें भी ये देखा जाए सबसे ज़्यादा जो नुकसान है वो क्लाइंट का है, क्योंकि insurance कंपनियां आपसे बहुत ज़्यादा पैसा हेठती हैं। उसके अकॉर्डिंगली जब आपको क्लेम की ज़रूरत पड़ती है तो वो उतना बेनिफिट आपको नहीं दे पाती। इसलिए ये जो जितने भी फंडे हैं आपको बहुत समझ सोच समझ कर ये फैसला लेना होगा और जो चीज़ ज़रूरी है उसकी अच्छी तरीके से स्टडी करके ही आप मतलब ये सब लें। और फ्रेंड्स, हम आपको एक बात और बता देते हैं, insurance मतलब हमारी जो पॉलिसी है एक उसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है एनसीबी, जो हम नो क्लेम बोनस बोलते हैं। फर्स्ट ईयर का मतलब यानी कि ट्वेंटी परसेंट आपको यानी कि भी उसका जो मिलेगा जो प्रीमियम का, सेकंड ईयर में twenty five percent, third year में thirty five percent, fourth year में फोर्टी फाइव परसेंट, फिफ्थ ईयर में फिफ्टी परसेंट। ये क्लेम आपको तभी उस पर मिलता है अगर आपने मतलब यानी कि insurance कंपनी से कोई भी क्लेम नहीं लिया हो। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है आईडीवी, जिसको हम बोलते हैं इंश्योर्ड डिक्लेयर्ड वैल्यू, आपकी जो वैल्यू है insurance कंपनी ने कितनी डाली है। याद रखें फ्रेंड्स, जब हमने फर्स्ट मतलब ईयर की insurance ली होती है नई गाड़ी पे, एक चीज़ आपने याद रखना है, वो सिक्स मंथ के अंदर अंदर उसकी जो आईडीवी है मतलब यानी कि वो जो फाइव परसेंट मतलब होगी उनकी इनवॉइस की, मतलब यानी कि वो जो मतलब इतना मतलब उसकी डेप्रिसिएशन होगी। अगर वो छः महीने से ज़्यादा है और एक साल से कम है तो पंद्रह परसेंट, और एक साल से ज़्यादा है दो साल से कम है तो ट्वेंटी परसेंट, दो साल से ज़्यादा है तीन साल से कम है तो थर्टी परसेंट, तीन साल से ज़्यादा है और चार साल से कम है तो फोर्टी परसेंट, चार साल से ज़्यादा है और पाँच साल से कम है तो फिफ्टी परसेंट। सो फ्रेंड्स, एक चीज़ याद रखना है, हमारी ये जो insurance की ये जो पॉलिसी है मैक्सिमम यानी कि भी पाँच साल तक ही मतलब यानी कि ये जो जाती है उसके आग में खाना पूर्ति रह जाती है और ज़्यादातर हमको कोशिश करनी चाहिए उसके बाद में हमको सिर्फ चलान वगैरह बचने के लिए हमको third party insurance ही लेनी चाहिए। और एक insurance कंपनी ने एक insurance जो रेगुलरिटी अथॉरिटी डेवलपमेंट अथॉरिटी है उन्होंने एक मतलब ऑर्डिनेंस पास किया था जो एक अक्टूबर 2018 को हुआ था। उसकी वजह से आप जो भी फोर व्हील लेते हैं उनके ऊपर मतलब आपको तीन साल की insurance लेनी पड़ेगी।
और टू व्हीलर में आपको पाँच साल की insurance लेनी पड़ती है। और फ्रेंड्स याद रखें, ये insurance कंपनी ज़्यादातर क्या करती है, अगर आप फोर व्हील लेते हैं तो आपको मतलब फर्स्ट जो मतलब जो पहले साल की है वो जो first party मतलब मिलती है आपको, और मतलब जो सेकंड ईयर और थर्ड ईयर में आपको third party मिलती है। इसी प्रकार से फाइव ईयर मतलब जो प्लान है टू व्हीलर का, आपको पहले साल की first party और चार साल के लिए third party मतलब insurance, चार साल के लिए third party insurance आपको मिलती है। अगर आप कभी भी कोई सेकंड हैंड व्हीकल परचेज करते हैं तो आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ज़्यादातर मतलब लोग जो कहते हैं कि हमने पाँच साल की insurance ली है, जो कार वाले कहते हैं तीन साल की insurance ली है, तो आपके माइंड माइंड में एक क्वेश्चन जरूर होना चाहिए उनको बताने के लिए कि मतलब यानी कि ये तो आपने जो नई गाड़ी ली थी ये तो आपके लिए कंपलसरी था कि आपने तो लेनी थी, ये बात उनको बताने के लिए आपको यानी कि कोई ज़रूरत नहीं है। इसलिए ज़्यादातर ये ये वीडियो बनाने का सिर्फ यही मतलब है कि आपने मतलब ये जो मतलब insurance जो है जब भी परचेज़ करनी है आपने सोच समझ के परचेज़ करनी है, क्योंकि आपके मेहनत का पैसा है, उसको ठग होने से आप बचाएं। जो insurance एजेंट हो वो आपको कभी भी इन चीज़ों के बारे में नहीं बताएगा, क्योंकि वो तो उसकी मतलब यानी कि अर्निंग का स्रोत है। जो मार्केटिंग जो स्ट्रेटजी है मतलब उसके अकॉर्डिंगली आपको मतलब काफ़ी बहुत सारे ऐसे पॉइंट है जिनमें सिर्फ ये insurance ही नहीं और भी ऐसे बहुत सारे पॉइंट है, जैसे मार्केटिंग में जब आप गाड़ी में लेने जाते हैं उनको सिर्फ अपनी गाड़ी की सेल के साथ मतलब है, आपके साथ कोई नहीं। इसीलिए आजकल कल का जो जो टाइम है आपने यानी कि जिसी भी किसी भी तरह की जो परचेजिंग करनी है आपने सोच समझ के करनी है, कभी भी जल्दबाजी में परचेजिंग नहीं करनी। सो फ्रेंड्स याद रखें, वैसे इन पार्ट में और तो ऐसा कोई ज़्यादा नहीं है। रिटर्न टू इनवॉइस फ्रेंड्स याद रखें, यानी कि मेरे हिसाब से इसका तो कोई बेनिफिट नहीं है। और इंजन प्रोटेक्शन इनकी भी कोई ज़रूरत नहीं है। रोड साइड असिस्टेंस की भी आपको कोई ज़रूरत नहीं है। कंज्यूमेबल पार्ट की भी मतलब जी आप वैसे ले सकते हो, लेकिन डिपेंड करता है कि अगर आपकी मतलब जेब पर भारी पड़ता है तो ये भी नहीं। ज़्यादातर अपनी गाड़ी को बहुत ध्यानपूर्वक चलाएं और ज़्यादातर अपनी गाड़ी को ओवर स्पीड में ना चलाएं, ताकि ऐसी कोई ना कोई प्रॉब्लम हो, मतलब अपनी गाड़ी को 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ज़्यादा ना चलाएं। सो फ्रेंड्स आपने मतलब हमने अपनी ओर से मतलब काफ़ी मतलब ऐसी जो इन्फॉर्मेशन है आपको देने की कोशिश की है। आ, मतलब इसमें और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हो सकती है। car insurance मतलब यानी कि इन सेक्टर ये एक जनरल insurance है। आ, दो टाइप की होती हैं ये, मतलब यानी कि जो insurance होती है एक जनरल insurance होती है और एक मतलब जो है लाइफ insurance होती है। मतलब ये जो मतलब इनके जो टाइप हैं और ये जो car insurance है एक जनरल insurance का एक पार्ट है।
और फ्रेंड्स, इस चीज़ के रिलेटेड आप हमसे अगर कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में हो तो आप हमको पूछ सकते हैं, हम आपकी उस रिप्लाई, उसका रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। सो फ्रेंड्स, हमारा जो Avainash Parav का जो यूट्यूब चैनल है, इसमें हम कोई ना कोई टेक्निकल, कोई भी इंफॉर्मेटिव अपनी वीडियो डालते रहते हैं। आप उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। आ, और फ्रेंड्स बस जी, इस में हम आपको सिर्फ इतनी इन्फॉर्मेशन देना चाहते थे। धन्यवाद।